पुतिन के भाशन के बाद यूकरेन और अमेरिका से भी ज्यादा बड़ा जटका खुद रूस के लोगों को ही लगा पूरे रूस में हंगामा मच गया ऐसा विरोध हुआ जैसा पुतिन तो क्या रूस में किसी ने सोचा नहीं होगा ऐसा लगा जैसे यूकरेन पर बम बरसान चले पुतिन ने अपने ही लोगों पर कोई बम गिरा दिया हो। के ही लोगो घुससे से लाल हो गए हजारों लोग घरों से निकलकर सभकों पर उतर आए जो घरों मेने रह गए वह जल रहे शहरों को देखकर सहम उठे हालात काबु में करने के लिए पुलिस की भारी तैनाती करने पड़ी सैक्षणों लोगों को हिरासत मिलीआ गया लेकिन पुलिस की कैद में पहुंचने का लोगों के चेहरों पर कोई मलाल तक नहीं बल्कि ऐसा लगने लगा जैसे रूस में कोई क्रांती चिड़ गई हो ऐसी क्रांती जिसमें लोग अपने ही देश के राष्टपती से जंग की जिद छोड़ने की अपील कर रहे हैं हर कोई पुतिन के भाषण की वज़े से घुस्से में दिखा क्योंकि लोगों की टेंशन इस बार सिर्फ यूकरेन नहीं है बलकि उन्हें अब खुद की चिंता सताने लगी है फिक्र इस बात की ही नहीं है कि यूकरेन का क्या होगा बलकि सवाल ये उट रहा है कि रूस के लोगों का क्या होगा साथ महीने पहले शुरू हुई जंग से युक्रेन की तबाही में रूस के लोगों की दिल्चस्पी कम है रूस के लोगों को अब अपनी बदहाली परिशान कर रही है जब युक्रेन में रूस की फौज दाखिल हुई थी उस वक्त भी कई संगठन सडकों पर उतराये थी उन्होंने पुतिन के फैसले का सडकों पर उतर कर विरोध किया था लेकिन अब दस्वीरें उससे काफी अलग है खबर है कि जंग की वज़े से बेहाल रूस भी हो रहा है बड़ी-बड़ी विदेशी कंपनियां बोरिया बिस्तर बांध कर रूस से निकल चुकी है आर्थिक प्रतिबंधों की वज़े से बैंकों का हाल बेहाल हो चुका है लोगों की नौकरियां चूट रही है काम धंदे चौपट हो रहे हैं उपर से जंग का फैसला करने वाले राष्टपती पुतिन पर घुसा बढ़ता जा रहा है इसलिए जब पुतिन ने भाशन में एलान कर दिया कि वो जुकने वाले नहीं है तो रूस में ही आग लग गई लोगों के सबर का बांध चूड़ गया क्योंकि रूस के लोग भी समझने लगे हैं कि जंग से उनका भला नहीं होगा बलकि जंग से केवल बरबादी ही होगी ऐसा नहीं है कि पुतिन इस बात को नहीं समझते रूस की अर्थिवस्था की बदाहली के आंकड़े हैरान करने वाले है वर्ल्ड बैंक कानुमान कहता है कि मौझूदा कारोबारी साल में रूस की जीडीपी बढ़ने की रफ्तार माइनस में रहेगी मतलब जीडीपी बढ़ने की बजाए कम हो जाएगी वो भी खरीब 11 प्रतिशत तक हाला कि रूस की सरकार कानुमान वर्ल बैंक के अनुमान से कुछ बहतर है लेकिन अगर जंग न चुडी होती तो रूस काफी बहतर हालत में था अनुमान ये था कि इस साल रूस की जीडीपी बढ़ने की रफ्तार 5 प्रतिशत रहेगी ये रूस की सरकार का अनुमान था मतलब अगर जंग न शुरू होती तो जीडीपी विकासदर 5 प्रतिशत रहती लेकिन जंग की वज़े से जीडीपी गिरने वाली है वो भी 11 प्रतिशत रूस के हर महीने आने वाले एक्स्पोर्ट और इंपोर्ट के आंकड़े बताते हैं कि उसके चालूख खाते को 3 गुना चपत लग चुकी है एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के अंतर को चालू खाता का जाता है बेरोजगारी के आंकड़े तो रूस की सरकार जारी ही नहीं कर रही लेकिन माना जा रहा है कि रूस में जंग के बाद से बेरोजगार होने वाले युवाओं की गिनती लाखों में हो सकती है उसी दिन से पुतिन का वहां अभी से बेकाबू हो चुकी है लेकिन सरकार सही तस्वीर दुमिया के सामने आने नहीं दे रही लेकिन पुतिन जानते हैं कि बदहाली की तस्वीर को हमेशा के लिए छपाया नहीं जा सकता थोड़ी बहुत मदद जो रूस की अर्थविवस्था को मिल रही है वो महंगे कच्चे तेल की वज़े से मिल रही है लेकिन वो भी स्थाई नहीं है जिस दिन अमेरिका ओपेक प्लस देशों को तेल का अपादन बढ़ाने के लिए मना लेगा उसी दिन से पुतिन का वो खेल भी खत्म हो जाएगा इसलिए रूस के लोगों में बेचैनी और डर का माहूल है पुतिन ने बस ऐलान किया ही था कि वहां भगदर मच गई लोग रूस छोड़ने के लिए तैयार हो गए किसी भी तरह से वो रूस की सरहत के पार निकलने के लिए हाथ पैर मारने लगे थोड़ी देर में आसपास के देशों तक पहुंचने वाली उड़ानों में सीटें भरने लगी बची हुई सीटों के दाम कई गुना बढ़ गए लेकिन लोगों को कीमत की नहीं जान बचाने की पड़ी थी किसी भी तरह से लोग रूस से निकलने की जद्दो जहद में लग गए थोड़ी देर बाद पुतिन ने एरलाइन कंपनियों को सक्त आदेश जारी कर दिया साफ कहा गया कि 18 से 65 साल के बीच के लोगों को टिकेट न दी जाए मतलब यह कि लोगों के रूस से निकलने पर भी रोक लगा दी गई या इसे यूँ भी कह सकते हैं कि पुतिन अपने देश के लोगों को जबरदस्ती जंग में लड़ने के लिए भेजेंगे हाला कि पुतिन के पास कोई दूसरा विकल भी नहीं है इन रिजर्व सेनिकों को हत्यार चलाना भी आता है और इन्होंने लड़ने की भी ट्रेनिंग ली होती है लेकिन ये दूसरे सेनिकों की जितने पारंगत नहीं होता है जबकि जंग की शुरुआत में जिन सेनिकों को यूकरेन भेजा गया था तो रिजर्व पौजी उसी जंग में उसी दुश्मन का मुकाबला कैसे करेगी यही बज़ा है कि लोग किसी भी कीमत पर रूस छोड़कर निकलने पर तुले है उन्हें ऐसा लग रहा है कि जैसे पुतिन उन्हें जबरदस्ती मौत के मुँँ में धकेल रहे है